कौन से रहेंगे वो प्राइवेट कॉलेज़ जहां आप एड्मिशन ले सकते हैं, वो भी CUT एक्जाम के थूँ, क्या ये कॉलेज़ में एड्मिशन लेना आपका एक सई चोईस रहेगा, क्या रहेगा इन कॉलेज़ का एड्मिशन प्रोसेस, कौन सी स्पेशलाइजेशन मिल आपको और क्या रहेगी आपकी फी स्ट्रक्चर, तो अगर आप इस चानल पर नए आए हैं, तो इस चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, तो बिना किसी देरी के चलो शुरू करते हैं, तो यहां हम बात करने वाले हैं, टॉप प्राइविट उनिवर्सिटीज की, तो सबसे पहले टॉप प्राइविट उनिवर्सिटीज में हमारे पास लिस्ट में नाम है, UPS देराधून, यह उनिवर्सिटी देराधून की काफे जानी मानी उनिवर्सिटी है, और अगर मैं इसका NRIF रांकिंग की बात करूं तो ये युनिवर्सिटी 39th रांक पे है ये युनिवर्सिटी UGC एप्रूवड होने के साथ साथ नाक एक्रिडियेटेड और बार काउंसल आफ इंडिया से एप्रूवड युनिवर्सिटी है अगर इस युनिवर्सिटी की इस युनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए आपको मिनिममम 10th, 12th और ग्राजुएशन में 50% स्कोर करना है और ये युनिवर्सिटी अपना खुद का इंटर्वियू और साथ में एक अपना टेस्ट भी कंड़क्ट करती है तो अगर हम बात करते हैं स्पेशलाइजेश पावर मैनेजमेंट जिसी स्पेशलाइजेशन प्रवाइड करती है तो अगर हम फीस की बात करें तो यहां पर आपको MBA की फीस को 6 लाग से लेके 7 लाग के बीच में मिलती है और अगर मैं एवरेज प्लिश्मेंट की बात करूं तो इस युनिवर्सिटी की एवरेज प्ले होने के साथ साथ नाक एप्लस एक्रिडियेटेड युनिवर्सिटी है वहीं हम इसकी इलिजिबिलीटी की बात करें तो स्टूडेंस इस युनिवर्सिटी में इडमेशन लेने के लिए आपको मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए अपने ग्राजुएशन में और युनिवर्सिटी अपना खुद का पी ए राउंड भी कंड़क्ट करती है अगर हम बात करें स्पेशलाइजेशन की तो शार्दा युनिवर्सिटी में आपको एंगभी की स्पेशलाइजेशन कुछ मार्किटिंग मानेजमेंट, बांकिंग एंड फ़ाइन सब्सक्राइजनнем शाद़ा युनिवर्सिटी की फीज की बाद करूं तो इस इउनिवर्सिटी में फीज आपको 7.5 लाग से लेकि आटलाग के बीच मिलेगी और दूसरे तरफ अगर हम इसकी व्यर्यज प्लिसमेंट की बात करें तो शार्दा युनिवर्सिटी की एवरिज प्लेस्मेंट को 7-8 लाग के बीच में रहती है CUT MBA Private Colleges में अगली युनिवर्सिटी हमें MIT युनिवर्सिटी मिलती है ये युनिवर्सिटी एक टॉप रांग युनिवर्सिटी है NRIF रांकिंग की बात करें तो ये युनिवर्सिटी 28 रांग पर UGC Approved NAC A Plus Grade University साथ में AICTC Approved University है Eligibility की बात करें तो students आपको minimum 50% mark score करने पड़ेंगे अपने UG program में और वहीं दूसरे तरफ ये युनिवर्सिटी अपना खुद का एक written test भी conduct करती है वहीं specialization की बात करें students तो MET University आपको various specializations provide करती है जैसी MBA in Digital Marketing, MBA in Design Thinking, MBA in Agriculture and Food Business, MBA in Business Analytics, Journal MBA, MBA in HR और बागी आप अपने screen पर देख सकते हैं अगर हम MET University की fees की बात करें तो यहाँ पर आपको MBA कुछ 13 लाग से 14 लाग के बीच पर मिलती है और वहीं अगर मैं इसके average placement की बात करूँ तो इस university की average placement को 6,5 लाग से लेके 7,5 लाग के बीच में रहती है Next on the list हमारे पास है IILM University गुडगाओं की यह university गुडगाओं की काफी famous university है यह university UGC approved, NAC A plus university, AIU approved university है अगर यहाँ पर eligibility की बात करें तो students इस university में भी आपको minimum 50% mark score करने पड़ेंगे और साथ में इस university का आपको एक application form भी fill करना पड़ता है वहीं अगर हम इसकी specialization की बात करें तो इस university में आपको journal MBA के साथ साथ MBA in Marketing and Finance Management, Business Analytics, Sales and Marketing जैसी specialization भी मिलती है वहीं हम इसकी fees की बात करें तो इस university की fees साड़े 11,00,000,000 से लेके साड़े 12,00,000,000 के बीच में रहती है और वहीं दूसरी तरफ इसका average package को साड़े 7,00,000,000 से लेके साड़े 8,00,000,000 के बीच में रहता है Apex University जो की जैपुर में located है students आप CUT, PG के थूँ उस university को भी target कर सकती है ये university AICT approved, UGC approved and AIU approved university है बात करें eligibility की तो students आपको minimum 50% marks चाहिए अपने graduation में to take admission in Apex University वहीं अगर हम specialization की बात करें तो students इस university में specialization आपको various fields में मिलेगी जैसे की MBA in banking and financial services, MBA in HR, MBA in health and hospital management, MBA in design marketing, MBA in event management वहीं अगर मैं fees की बात करूँ students तो इस university में फीस आपको 2,60,000 के करीब मिलेगी और वहीं दूसरी तरफ अगर हम इसके average placement की बात करते हैं तो इस university में आपको 4,50,000,000 के बीच का average package मिलता है तो students यह थे आपके कुछ private universities जो आप CUT, PG के थूँ target कर सकते हैं उनकी specialization offering और उनकी fee structure तो I hope आपको आज का यह वीडियो काफी interesting लगा होगा Still अगर आपके कुछ भी doubts होंगे तो हमें comment section में ज़रूर बताइएगा और बिल्कुल इस वीडियो को like करना, share करना और channel MBA Funders by Sunstone को subscribe करना मत भूलिएगा Thank you so much